नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 4 फरवरी 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज देखो चार इश्यूज हम डिस्कस करेंगे, तीन The Hindu के और एक हिंदुस्तान टाइम्स का काफी अच्छा आर्टिकल है वेटलैंड्स कंजर्वेशन से संबंधित, वो भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडिया के द्वारा चाइना में ऑर्गेनाइज हो रहे विंटर ओलंपिक गेम्स को बायकॉट करने से संबंधित। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडिया चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट। काफी समय बाद बॉर्डर डिस्प्यूट से संबंधित आर्टिकल आया है, तो जो भी नए पॉइंट्स हैं उनको एक्सट्रैक्ट करके डिस्कस करेंगे। यहाँ पे क्रिप्टो करेंसीज के ऊपर यानी वर्चुअल डिजिटल एसेट्स के ऊपर 30% टैक्स लगाए जाने से संबंधित हैं और हिंदुस्तान टाइम्स का जो आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे वो वेटलैंड कंजर्वेशन से संबंधित है, वो प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article India China relations से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, Winter Olympics स्टार्ट हो गए हैं चाइना के बीजिंग शहर में। Winter Olympics हर 4 साल में एक बार ऑर्गेनाइज होते हैं और Winter Olympics में आइस और स्नो पर स्पोर्ट्स को परफॉर्म किया जाता है। देखो, कुछ समय पहले आपको याद होगा एक खबर आई थी कि यूएसए और यूएसए के एलाई कंट्रीज ने Winter Olympics जो कि चाइना में ऑर्गेनाइज हो रहे हैं, मतलब आज से ही स्टार्ट हुए हैं 4 फरवरी से, तो इन विंटर ओलंपिक गेम्स में ऑफिशियल रिप्रेजेंटेशन से इनकार कर दिया गया था यूएसए और यूएसए के एलाई कंट्रीज के द्वारा। क्वेश्चन उठता है क्यों? यूएसए ने उस समय यह कहा था चूंकि चाइना के जिंगजियांग रीजन में मुस्लिम्स पर काफी ज्यादा एट्रोसिटीज हो रही हैं, ह्यूमन राइट्स का काफी ज्यादा वायलेशन हो रहा है, इस वजह से यूएसए और यूएसए के एलाई कंट्रीज की ऑफिशियल रिप्रेजेंटेशन नहीं रहेगी विंटर गेम्स में, विंटर ओलंपिक गेम्स में जो कि चाइना में ऑर्गेनाइज हो रहे हैं। ऑफिशियल रिप्रेजेंटेशन के ना होने का मतलब यह है कि यूएसए और यूएसए के एलाई कंट्रीज के जो डिप्लोमेट्स हैं वो मौजूद नहीं रहेंगे। ऑफिशियल रिप्रेजेंटेशन ना होने का मतलब यह नहीं है कि यूएसए के एथलीट्स पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, यूएसए के एथलीट्स तो पार्टिसिपेट करेंगे, बट जो डिप्लोमेट्स जिनको मौजूद होना होता है ना वो मौजूद नहीं रहेंगे। ये मतलब होता है गेम्स को बायकॉट करने का। फिर से बोलता हूं, गेम्स को बायकॉट करने का मतलब ये नहीं होता कि एथलीट्स भी नहीं जाएंगे। तो देखो, जब यूएसए ने ये अनाउंस किया था ना, तो उस समय पिछले साल सितंबर की बात है, ब्रिक्स का एक समिट ऑर्गेनाइज हुआ था। तो ब्रिक्स में चूंकि आपको पता है इंडिया भी एक मेंबर है, समिट के बाद जो ज्वाइंट स्टेटमेंट निकल के आई थी ना वो ये थी कि ब्रिक्स जो है चाइना में ऑर्गेनाइज होने वाले विंटर गेम्स का समर्थन करेगा। बट अब क्या हुआ है, अब देखो ये हुआ है, इंडिया ने मना कर दिया है कि इंडिया भी इन गेम्स का बायकॉट करेगा। क्वेश्चन उठता है क्यों? पहले जब इंडिया ने इन गेम्स का समर्थन किया था, इंडिया ने कहा था कि गेम्स में पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, तो फिर अब जाके इंडिया ने इन गेम्स को बायकॉट क्यों कर दिया?
उसका रीजन देखो ये है, इन विंटर ओलंपिक गेम्स के स्टार्ट होने से पहले जो ये टॉर्च रिले सेरेमनी ऑर्गेनाइज हुई थी ना, इस टॉर्च रिले सेरेमनी में चाइना के पीएलए के यानी पीपल्स लिबरेशन जो आर्मी है, उस आर्मी के एक ऑफिसर ने पार्टिसिपेट किया था और उस ऑफिसर का रोल रहा था गलवान वैली की घटना में। तो इंडिया को लगा ये तो चाइना पॉलिटिक्स कर रहा है, गलवान वैली में शामिल होने वाले मिलिट्री ऑफिसर को इस इन गेम्स के टॉर्च रिले सेरेमनी में शामिल करना, उस ऑफिसर को ऑनर करना, एक प्रकार से तो ये वही बात हुई कि चाइना इंडिया को नीचा दिखाना चाहता है। इस वजह से इंडिया ने भी कहा हम भी इन गेम्स का बायकॉट करते हैं। मतलब हमारे जो एक डिप्लोमेट हैं उनको मौजूद रहना था इन गेम्स की सेरेमनी के दौरान, वो मौजूद नहीं रहे। बट जैसा मैंने आपको पहले बताया, इसका मतलब ये नहीं कि इंडिया के एथलीट्स पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। इंडिया के एकमात्र एथलीट हैं आरिफ खान, जिनको पहले पार्टिसिपेट करना था इन गेम्स में, वो अभी भी पार्टिसिपेट करेंगे। बस बायकॉट करने का मतलब ये है कि हमारे जो डिप्लोमेट जिनको मौजूद रहना था इन गेम्स की सेरेमनी के दौरान, वो मौजूद नहीं रहे। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो जब से गलवान वैली की घटना हुई है ना, तब से चाइना एक कैंपेन सा चला रहा है यह साबित करने के लिए कि देखो पीपल्स लिबरेशन आर्मी के जो ट्रूप्स हैं वो कितने ज्यादा बहादुर हैं, उन्होंने इंडियन आर्मी के सोल्जर्स को रोक दिया। तो चाइना की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के ऑफिसर को जो शामिल किया गया टॉर्च रिले सेरेमनी में, यह उसी का एक पार्ट था। बट कायदे से स्पोर्ट्स में चाइना को पॉलिटिक्स को इंक्लूड नहीं करना चाहिए था। बट देखो इतिहास अगर हम उठा के देखें, ओलंपिक्स पर राजनीति हमेशा से होती आई है। किसी भी देश में जब ओलंपिक गेम्स ऑर्गेनाइज होते हैं ना, जैसे मान लीजिए इंडिया में ऑर्गेनाइज हुए हैं, तो अभी बीजेपी की सरकार है, तो बीजेपी देखो अगर सक्सेसफुली गेम्स ऑर्गेनाइज करवा पाती है तो बीजेपी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में उसका फायदा उठाना चाहेगी कि देखो हमारे कार्यकाल में हमने इतने अच्छे ढंग से गेम्स को ऑर्गेनाइज करवाया है। जैसे यूपीए की सरकार ने कॉमनवेल्थ गेम्स को ऑर्गेनाइज करवाया था, वो बात अलग है कि उन गेम्स के साथ करप्शन के जो आरोप हैं वो अटैच हो गए थे। तो उसी प्रकार से अब आप कंपेयर कीजिए, चाइना में जो शी जिनपिंग राष्ट्रपति है ना, वो चाहेंगे कि चाइना जो है वो काफी अच्छे से इन विंटर ओलंपिक गेम्स को ऑर्गेनाइज करवाए ताकि डोमेस्टिक जनता को दिखाया जा सके कि कोविड नाइनटीन की महामारी के बाद स्टार्ट होने के बाद चाइना एक ऐसा देश है जिन्होंने इन गेम्स को तय शेड्यूल के हिसाब से ऑर्गेनाइज करवाया। वैसे तो ये गेम्स जो समर ओलंपिक गेम्स हैं वो जापान में ऑर्गेनाइज हुए थे पिछले साल, आपको याद होगा, बट वो शेड्यूल के हिसाब से नहीं हुए थे। पहले 2020 में जापान में समर ओलंपिक गेम्स ऑर्गेनाइज होने थे, नहीं हो पाए, एक साल बाद हुए। लेकिन चाइना तय शेड्यूल के हिसाब से ही इन गेम्स को ऑर्गेनाइज करवा रहा है। तो चाइना साबित करना चाहेगा अपनी सुपीरियॉरिटी को कि देखो ना सिर्फ इकोनॉमी के मामले में बाकी बल्कि बाकी मामलों में भी जो चाइना है वो अब एक सुपर पावर बन गया है।
हालांकि देखो यूएसए नहीं चाहता कि चाइना इन गेम्स को सक्सेसफुली ऑर्गेनाइज करवाए, इसीलिए तो यूएसए ने डिप्लोमेटिक बाइकआउट कर दिया इन गेम्स का। किस आरोप में, हमने पहले भी डिस्कस किया। यूएसए ने आरोप लगाया कि जो माइनॉरिटी उइगर मुस्लिम्स हैं जिंगजियांग रीजन में, वहां पे उनके ऊपर ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है, उनको री एजुकेशन कैंप्स में डाला जा रहा है। पहले तो चाइना ने माना ही नहीं कि इस प्रकार के कैंप्स जो हैं वो जिंगजियांग रीजन में अभी एक्टिव हैं, लेकिन बाद में चाइना ने माना और कहा ये री एजुकेशन कैंप्स नहीं है, ये वोकेशनल कैंप्स हैं, ये उनको स्किल्स प्रोवाइड करने के लिए हैं। तो गेम्स को लेकर जो राजनीति है वो चल रही है। इंडिया ने भी अब बाइकआउट कर दिए हैं इन गेम्स को। हालांकि रीजन यूएसए से अलग है, इंडिया का रीजन है गलवान वैली में शामिल हुए पीपल्स लिबरेशन आर्मी के ऑफिसर को सम्मान देना शामिल करना टॉर्च रिले सेरेमनी में। तो ये हमने गेम्स से संबंधित हो रही राजनीति को डिस्कस किया। अब देखो अगला जो हमारा आर्टिकल है ना वो बॉर्डर डिस्प्यूट से संबंधित है। इसे आप GS Paper 2 और GS Paper 3 दोनों से रिलेट कर सकते हो। GS Paper 3 में सिक्योरिटी है और GS Paper 2 में इंडिया एंड नेबरहुड रिलेशंस। क्या कंटेस्ट है देखो, इतना तो आपको पता है अप्रैल 2020 के बाद से ही लद्दाख रीजन में चाइना और इंडिया की जो फोर्सेस हैं वो आमने सामने हैं। रीजन ये है कि चाइना की जो ट्रूप्स हैं वो एलएसी पार करके इन सभी पॉइंट्स पर आगे आ गई और इंडियन पेट्रोल्स पहले इन पॉइंट्स तक जाती थी पेट्रोलिंग करने के लिए, लेकिन आगे जाने से इंडिया की पेट्रोल्स को रोका जाने लगा। ये सारे पॉइंट्स हैं जहां पर चाइना के ट्रूप्स आगे आ गई और इंडिया की पेट्रोलिंग पार्टीज को रोका जाने लगा। गलवान वैली जहां पर देखो वायलेंस भी हुआ था, hot springs, Depsang plains, Gogra post, जो पेंगोंग त्सो लेक है इसका northern bank and southern bank, Kailash range, Demchok, ये सारे पॉइंट्स हैं जहां पे फ्रिक्शन था इंडिया और चाइना की फोर्सेस के बीच। हाल ही में देखो हमारे जो आर्मी चीफ हैं जनरल एम एम नरवणे, इनके द्वारा एक स्टेटमेंट दी गई कि जिन पॉइंट्स पर फ्रिक्शन था ना, 5 और 6 पॉइंट्स थे जिन पर फ्रिक्शन था, उनमें से 5 पॉइंट्स तो ऐसे हैं जिन पर विवाद को सुलझा लिया गया है और एक जो फ्रिक्शन पॉइंट है वो बाकी है जिस पर विवाद को सुलझाया जाना है। राइटर को यह बात अच्छी नहीं लगी। राइटर का कहना है जनरल एम एम नरवणे के अनुसार एक जो फ्रिक्शन पॉइंट बाकी है जिस पे अभी विवाद को सुलझाया जाना है वो आर्मी चीफ के अनुसार है हॉट स्प्रिंग्स। बट देखो आर्मी चीफ ना डेप्सांग प्लेन्स को छोड़ दे रहे हैं। डेप्सांग प्लेन पर अभी चाइना की फोर्सेस आगे हैं, विवाद सुलझा भी नहीं है, लेकिन आर्मी चीफ के अनुसार इस पॉइंट पर विवाद सुलझाना भी नहीं है। मतलब उनके अनुसार यहां पे कोई विवाद है ही नहीं। इसके अनुसार तो इंडिया ने मान लिया कि इस पॉइंट पर चाइना की फोर्सेस जो आगे हैं वहां पर पहले से विवाद था, वो अभी का विवाद नहीं है, इंडिया ने यह मान लिया। जबकि देखो एक्चुअल में अप्रैल 2020 से पहले आप ये मैप देखिए, एक सेकंड में मैप ढूंढ लेता हूं। हाँ, ये मैप देख लीजिए आप। ये देखो, ये देपसांग प्लेन का रीजन है। राइटर के अनुसार अप्रैल 2020 से पहले इंडिया के जो ट्रूप्स है ना, इन सभी पॉइंट्स तक जा पा रही थी यहां तक, लेकिन अप्रैल 2020 के बाद इस पूरे वाई जंक्शन में इंडिया की जो फोर्सेस हैं वो नहीं जा पा रही हैं, क्योंकि चाइना ने अपनी ट्रूप्स को यहां पे तैनात किया है। तो चाइना की जो ट्रूप्स हैं वो इंडियन ट्रूप्स को आगे जाने से रोकती हैं, यानी इन पेट्रोलिंग पॉइंट्स को एक्सेस करने से रोकती हैं। तो राइटर के अनुसार इंडिया देखो ये मान रहा है कि देपसांग प्लेन पर फ्रिक्शन ही नहीं है, इसका मतलब तो इंडिया ने मान लिया कि जो चाइना की ट्रूप्स की अभी यहां जो पोजीशन है वो बिल्कुल ठीक है। ये तो गलत है ना, ये तो वही बात हो गई, प्रधानमंत्री मोदी ने गलती से कह दिया था, आपको याद होगा कि इंडिया की टेरिटरी पर कोई भी नहीं आया है। ये बात प्रधानमंत्री मोदी ने बोल दी थी, जिसका फायदा चाइना ने उठाया था और चाइना ने कहा था देखो भारत के प्रधानमंत्री भी बोल रहे हैं कि इंडिया की टेरिटरी पर आगे कोई नहीं आया है, तो इंडिया की टेरिटरी पर कोई आगे नहीं आया है तो फिर हम बातचीत क्यों कर रहे हैं। वो बात देखो अलग है, इसके अलग अलग वर्जन है कि कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं बॉर्डर पर जिसपे दोनों देशों की जो ट्रूप्स हैं वो पेट्रोलिंग करती हैं, इंडिया की ट्रूप्स भी और चाइना की ट्रूप्स भी। खैर, राइटर के अनुसार प्रधानमंत्री मोदी की उस स्टेटमेंट से हमें नुकसान हुआ था और अब आर्मी चीफ ने जो स्टेटमेंट दी है कि पांच और छह पॉइंट्स में से पांच पॉइंट्स तो हैं वो सुलझा लिए गए हैं और हॉट स्प्रिंग का जो पॉइंट्स हैं उस पे विवाद को अभी सुलझाया जाना बाकी है। तो फिर क्वेश्चन उठता है, दिपसांग प्लेन पे क्या, दिपसांग प्लेन पर चाइना की जो फोर्सेस आगे हैं उसका क्या, क्या वो फ्रिक्शन पॉइंट नहीं है? क्या इंडिया ने मान लिया है कि चाइना की ट्रूप्स की वहां पे जो अभी पोजीशन है वो चाइना की टेरिटरी है? ये क्वेश्चन सबसे बड़ा यहां पर उठता है। इसके बाद राइटर ये बोलते हैं, देखो ये जो वाई जंक्शन है जिसपे अभी इंडिया की ट्रूप्स आगे नहीं जा पा रही हैं और ये एलएसी है, मैं आपको एक बार क्लियर दिखा देता हूं। ये यहां पर आप देखिए, ये वाई जंक्शन है पूरा, ये इतने सारे patrolling points PP ten, PP eleven, P, PP twelve, PP thirteen, इन सारे पेट्रोलिंग पॉइंट्स पर इंडिया की ट्रूप्स नहीं जा पा रही हैं क्योंकि यहां पे चाइना की फोर्सेस तैनात हैं। और एक बात सरकार की तरफ से या फिर आर्मी की तरफ से यह भी बोली गई कि दिपसांग प्लेन का जो इशू है ना, ये 2013 से ही लटक रहा है, यानी चाइना के जो ट्रूप्स हैं वो अभी आगे नहीं आई, यहां पर 2013 में आगे आ गई थी। लेकिन राइटर इस बात को नहीं मानते। राइटर कहते हैं आप उस समय के लेफ्टिनेंट जनरल से बात करके देख लीजिए, उनके अनुसार 2013 में चाइना की ट्रूप्स यहां पे बेशक आगे आई थी, लेकिन हमने जल्दी से चाइना की कुछ टेरिटरीज को कैप्चर कर लिया था और नेगोशिएशन जो हुई उसके अनुसार चाइना की ट्रूप्स यहां से पीछे चली गई वापस। लेकिन अब जो चाइना की ट्रूप्स यहां पर आगे आई हैं ना, वो अप्रैल 2020 में आई हैं। बट आर्मी की तरफ से यह संकेत दिया जा रहा है कि चाइना की ट्रूप्स यहां पर अप्रैल 2020 से आगे नहीं आई, 2013 में आगे आ गई थी। तो आप जाहिर तौर पर मतलब पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो गया, आपको पता है।
सरकार भी एक प्रकार से अपनी छवि साफ करना चाहती है कि 2013 में यूपीए की सरकार के दौरान आगे आई थी, तो इसलिए ऐसा नहीं कि अब आगे आई है हमारी सरकार के दौरान। तो देखो नेशनल इंटरेस्ट में जब भी पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो जाती है ना, उससे देश को खतरा है, देश को नुकसान होता है, चाहे कोई भी पार्टी करे। तो अब राइटर ना लास्ट में देपसांग प्लेन्स की इंपॉर्टेंस बताते हैं। इंपॉर्टेंस वो ये कहते हैं, देखो ये जो एरिया है ना वो स्ट्रेटेजिकली काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? इस देपसांग प्लेन्स के थ्रू इंडिया काराकोरम पास करके सेंट्रल एशिया को एक्सेस कर सकता है। दूसरी तरफ ये वो पॉइंट है जहां पे देखो एंटर करके जहां से इंडिया अक्साई चीन को वापस ले सकता है। हालांकि आपको भी पता है थोड़ा सा ये इम्प्रैक्टिकल है, लेकिन बात है कहने की। ये वो पॉइंट है जहां से एंटर करके इंडिया पाकिस्तान में गिलगित बाल्टिस्तान में एंटर कर सकता है। तो इस पॉइंट की ना, इस वाई जंक्शन की इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा है। इस साइड चाइना की साइड ना काफी सारे रोड भी बने हुए हैं। कल को युद्ध हो गया ना तो चाइना के साइड जो बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका इस्तेमाल करके चाइना आसानी से इंडिया की साइड एंटर कर सकता है। तो इसलिए इंडिया को इस पोजीशन पे, इस वाई जंक्शन पे अपना जो क्लेम है बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए। इस पर नेगोशिएशन चलती रहनी चाहिए कि ये जो है इस, इस पॉइंट पर पहले इंडिया की पेट्रोलिंग पार्टीज आती थी तो अब क्यों नहीं पा, आ पा रही हैं। स्ट्रांगली इंडिया को चाइना के साथ नेगोशिएट करना चाहिए इस वाई जंक्शन को लेके। ये राइटर का पॉइंट है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद next important article crypto currencies के रेगुलेशन से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो अभी तक बजट में आपने एक चीज तो सुन ही ली होगी कि सरकार वर्चुअल डिजिटल एसेट्स के गेन पर 30% का टैक्स लगाएगी। बाद में हमारे जो वित्त मंत्री हैं उन्होंने इस बात को क्लैरिफाई भी किया कि देखो करेंसी तो आरबीआई के द्वारा जारी की जाती है, करेंसी के अलावा जो भी एसेट डिजिटल फॉर्म में है ना, जैसे Crypto currencies, कोई नंबर हो सकता है, कोई टोकन हो सकता है, वो सब वर्चुअल डिजिटल एसेट्स में आते हैं। तो उन पर अगर कोई गेन होता है तो उस पर सरकार 30% टैक्स लगाएगी। तो ये डिबेट स्टार्ट हो गई कि अगर Crypto currencies के बेचने या खरीदने पर किसी को फायदा होता है, सरकार 30% उस पर टैक्स लगाएगी, तो इसका मतलब क्या सरकार ने मान लिया है कि Crypto currencies लेजिटिमेट हैं, ये गैरकानूनी नहीं है? देखो इसको लेके ना अभी अलग-अलग राय है विभिन्न एक्सपर्ट्स की। सरकार भी ना आधे अधूरा काम छोड़ देती है, सरकार ने कुछ खास क्लेरिफाई नहीं किया है। बाद में हालांकि सरकार की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी की गई कि टैक्स लगाने का मतलब यह नहीं है कि अब ये पूरी तरह से लीगल है, पूरी तरह से लेजिटिमेट है। बट कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है चूंकि एक बिल भी सरकार लाने वाली थी Crypto currencies को बैन करने के लिए, वो बिल नहीं लेके आई और इस बजट सेशन में अभी तक कोई संकेत भी नहीं दिया कि Crypto currencies को बैन किया जाएगा, तो 30% टैक्स लगाना मतलब अब सरकार ऐसा लगता है कि Crypto currencies को बैन करने के बजाय रेगुलेट करना चाहती है, तभी तो उन्होंने 30% टैक्स लगाया है, अदरवाइज तो वो 30% टैक्स लगाते ही ना। सरकार ने कहा है ये जो 30% टैक्स है ना वो 1 अप्रैल 2022 के बाद से लागू होगा।
लेकिन कुछ चीजों को लेके इस आर्टिकल में ना पॉइंट्स रेज किए गए हैं, जैसे एक परसेंट टीडीएस काटना है। जब इन वर्चुअल डिजिटल एसेट्स को बेचा जाएगा, खरीदा जाएगा या फिर इवन एक्सचेंज किया जाएगा, तब एक परसेंट टीडीएस काटना है। बट अभी तक ये पूरी तरह से क्लियर नहीं है कि एक परसेंट टीडीएस कौन काटेगा। जैसे देखो, मान लीजिए मैं ONLYIAS में काम करता हूं और ONLYIAS मुझे सैलरी देता है, तो एक थ्रेशोल्ड लेवल से ज्यादा अगर मेरी सैलरी है तो ONLYIAS इंस्टीट्यूशन क्या करेगा, मेरी सैलरी में से कुछ पैसा काट लेगा। फिलहाल ये दस परसेंट है। जैसे मान लीजिए मेरी सैलरी एक मंथ में एटी थाउजेंड है, तो दस परसेंट काट के इंस्टीट्यूशन मुझे देगा, आठ हजार काट लेगा एक महीने में, और वो आठ हजार इंस्टीट्यूशन क्या करेगा, वो सरकार को दे देगा। और बाद में जब मुझे आईटीआर फाइल करना होगा ना, तो फिर मेरा जितना टैक्स बनेगा, अगर जितना मेरा टीडीएस काटा गया है दोनों सेम है तो मुझे टैक्स भरने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर मेरा टैक्स सरकार को कम बन रहा है पूरे साल में, टीडीएस ज्यादा काट लिया गया है, तो सरकार मुझे वो टैक्स वापस लौटा देगी जो इंस्टीट्यूशन ने सरकार को ऑलरेडी पे कर दिया है मेरी तरफ से। अब आपके मन में आया होगा सरकार ये करती क्यों है, मतलब टीडीएस जैसा सिस्टम सरकार करती क्यों है। देखो, टीडीएस सरकार काटने को इसलिए कहती है कि एक ट्रांजैक्शन की ट्रेल पता की जा सके कि ये लोग जो हैं ये इस इंस्टीट्यूट में काम करते हैं, इन्होंने इतनी इतनी सैलरी उठाई लेकिन बावजूद इसके इन्होंने टैक्स नहीं भरा। लेकिन टीडीएस सरकार के पास जाएगा तो सरकार को एक ट्रेल मिल जाएगी कि इनके पास इतना पैसा आया फिर भी इन्होंने अपना टैक्स नहीं भरा। लेकिन अब बात यही है ना, वर्चुअल डिजिटल एसेट्स के मामले में सरकार ने यह नहीं बताया है कि एक परसेंट टीडीएस कौन काटेगा, ये आने वाले दिनों में ज्यादा क्लियर होगा। और दूसरी चीज, ये टीडीएस के बारे में हमने डिस्कस किया। दूसरी चीज सरकार ने यह भी कहा है, मैं आपको एक फिर से एग्जांपल की सहायता से बताता हूं। मान लीजिए मैं ONLYIAS में काम करता हूं, मुझे एटी थाउजेंड सैलरी मिलती है, तो उसके बाद अगर मैंने Crypto करेंसीज में पैसे लगाए, उसमें मुझे घाटा हो गया, तो अब कायदे से देखो जो एटी थाउजेंड सैलरी है ये तो बारह महीनों की कितना हो जाएगा, नौ लाख साठ हजार हो जाएगा, है ना? नहीं, बारह अट्ठे छियानवे, हाँ नौ लाख साठ हजार हो जाएगा। तो अब Crypto करेंसीज में मुझे घाटा हो गया तो मैं ये नहीं कह सकता कि देखो मेरी ओवरऑल सैलरी तो कम है ना, नौ लाख साठ हजार मुझे सैलरी मिली और Crypto करेंसीज में मुझे दो लाख का घाटा हो गया तो मेरी इफेक्टिव सैलरी सात लाख साठ हजार है। मैं ये नहीं कह सकता। सरकार कहती है कि जो Crypto करेंसीज में लेन देन है ना उसको आप अलग रखो, उसको आप बाकी इनकम से नहीं जोड़ के देख सकते, इसको इस इनकम को अलग माना जाएगा और अगर फायदा होगा तो उस पर हम तीस परसेंट टैक्स लगाएंगे। तो इस पे भी बहुत से जो Crypto करेंसीज के एक्सपर्ट्स हैं वो क्वेश्चंस रेज कर रहे हैं कि इसको बाकी इनकम से क्यों नहीं जोड़ा जा सकता, जोड़ना चाहिए क्योंकि Crypto करेंसीज में ट्रेड भी तो एक ट्रेड है ना। इसके अलावा देखो सरकार ने यह भी कहा कि वर्चुअल डिजिटल एसेट्स में जो लॉसेस है ना उनको कैरी फॉरवर्ड नहीं किया जा सकता, यानी हिसाब होगा तो 31 मार्च तक का होगा। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिस पर राइटर कहते हैं निराशा हाथ लगी। 30% टैक्स एक तो वर्चुअल डिजिटल एसेट्स पर काफी ज्यादा है, दूसरे देशों में कम है, और सरकार ने इवन रेगुलेट भी तो नहीं किया ना अच्छे से। आने वाले समय में सरकार ज्यादा क्लैरिफिकेशन जारी करेगी तब पता लगेगा। अभी तो सरकार ने कुछ कुछ बातें बोली हैं जो हवा में हैं, लोग जो हैं अपने अपने कयास लगा रहे हैं कि सरकार ने क्या प्रोविजन किए हैं, यह आने वाले दिनों में एक्चुअली साफ हो पाएगा। बट देखो क्रिप्टो करेंसीज आज के समय में आपको पता है इसका ट्रेड काफी ज्यादा होता है और काफी वॉल्यूम्स भी हैं, वैल्यूएशन भी काफी ज्यादा इन्वॉल्व हैं। हमारे जो यूथ हैं वो भी अपना पैसा काफी बर्बाद कर सकते हैं एडवर्टाइजमेंट्स में आके। जैसे आप देखते हो यूट्यूब पे बहुत सारे जो इन्फ्लुएंसर हैं वो क्रिप्टो करेंसीज को प्रमोट करते नजर आते हैं, लेकिन देखो क्रिप्टो करेंसीज ना बहुत ज्यादा वोलेटाइल हैं। कुछ लोग अगर पैसा कमाते भी हैं तो उससे कई गुना ज्यादा अपना पैसा खो देते हैं। तो मैं तो आप चूंकि मेरे अपने हो, दोस्त हो, तो मैं तो आपको यही कहना चाहूंगा कि आप इनमें इन्वेस्ट करो तो बहुत ज्यादा सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिएगा। और मेरा तो देखो पर्सनल मानना ये है, क्रिप्टो करेंसी शेयर मार्केट तो छोड़िए, इवन सोशल मीडिया की डिस्ट्रैक्शन भी नहीं होनी चाहिए एस्पायरेंट फेज के दौरान। मेरा तो आज भी इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे अकाउंट है ही नहीं। ट्विटर पे इसलिए बनाया था, आपको याद होगा अपना चैनल हैक हो गया था तो उस समय बना था। बट टीम के लोग बहुत बोलते हैं सर आप इंस्टाग्राम पे अकाउंट बना लीजिए, बहुत टाइम वेस्ट होता है यार। चलो थैंक यू फॉर द ज्ञान। चलते हैं अब अगले आर्टिकल की तरफ। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल वेटलैंड कंजर्वेशन से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो हर साल 2 फरवरी का जो दिन है ना वो वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। इस दिन अवेयरनेस फैलाई जाती है वेटलैंड को कंजर्व करने की दिशा में। और 2 फरवरी का ही दिन वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में क्यों ऑब्जर्व किया जाता है? क्योंकि देखो इस दिन रामसर कन्वेंशन साइन हुई थी 1971 में। रामसर कन्वेंशन जो है वो वेटलैंड्स को कंजर्व करने से संबंधित है। तो उसके बाद से ही 2 फरवरी का जो दिन है वो वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। वेटलैंड्स जो हैं वो देखो वर्ल्ड के सबसे ज्यादा इकोनॉमिकली वैल्यूएबल इकोसिस्टम है और ग्लोबल क्लाइमेट को रेगुलेट करने में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जाता है वेटलैंड्स के द्वारा। लेकिन देखो चिंता की बात यह है, वेटलैंड्स जो हैं वो फॉरेस्ट के अपेक्षाकृत 3 गुना ज्यादा तेजी से डिसअपियर हो रहे हैं, यानी लुप्त हो रहे हैं। हम फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस के बारे में तो काफी जानते हैं, लेकिन वेटलैंड्स की यूटिलिटी के बारे में आप पूछ के देखिए आम जनता से, आपको तो पता होगा, आपने तो पढ़ा है, लेकिन आम जनता से पूछ के देखिए उनको वेटलैंड का मतलब भी नहीं पता होगा। वेटलैंड्स के काफी सारे फायदे हैं। डिजास्टर के रिस्क को वेटलैंड के द्वारा कम किया जाता है, जैसे फ्लड्स, और कोस्टलाइन को भी प्रोटेक्ट करते हैं। इसके अलावा देखो मिलियंस ऑफ जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं वो रुकते हैं वेटलैंड्स के ऊपर। देखो आप इंडिया की अगर लोकेशन देखोगे ना जो मेन माइग्रेटरी रूट्स हैं उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट माइग्रेटरी रूट है सेंट्रल एशियन फ्लाईवे। ये देखो, ये लाल लाल जो आपको दिख रहा है, इसमें इंडिया बीचों बीच आता है। तो 71% माइग्रेटरी बर्ड्स जो इस फ्लाईवे का इस्तेमाल करते हैं ना, वो इंडिया में रुकते हैं। अब इंडिया में वो देखो वेटलैंड्स के आसपास, वेटलैंड्स के नज़दीक ही तो रुकते हैं ना। वेटलैंड्स अगर लुप्त हो जाएंगे तो ये जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं ये इंडिया में नहीं रुकेंगे। ये माइग्रेटरी बर्ड्स अगर इंडिया में नहीं रुकेंगे तो धीरे धीरे देखो जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं उनकी संख्या भी कम होती जाएगी। इसके अलावा देखो वेटलैंड्स का इंडिया के कल्चर के साथ भी काफ़ी गहरा रिलेशन है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर एक बार ऊपर जाते हैं हम, कश्मीर में डल लेक है, खजियार लेक है हिमाचल प्रदेश में, नैनीताल लेक है उत्तराखंड में, कुडई कुनाल है तमिलनाडु में। ये पॉपुलर टूरिज्म डेस्टिनेशंस है, आपको पता है। और छठ जो फेस्टिवल है काफ़ी ज़्यादा फेमस है। छठ फेस्टिवल में वेटलैंड्स का इस्तेमाल होता है। तो ये जो फेस्टिवल है ना, ये लोगों को कल्चर के साथ, पानी के साथ और वेटलैंड्स के साथ आपस में कनेक्ट करता है। यानी इस फेस्टिवल में एसोसिएशन देखने को मिलता है लोगों का, कल्चर का, पानी का और वेटलैंड्स का। इसके अलावा भी मणिपुर की दो लोकतक लेक है ना, इसको पूजा जाता है लोकल्स के द्वारा, मतलब माँ की तरह पूजा जाता है। ईमा नाम भी है लोकतक लेक का मणिपुर में। और सिक्किम में जो काफ़ी फेमस लेक है खिचियोपालड़ी लेक, इसको तो विश फुलफिलिंग लेक माना जाता है। यहाँ यानी यहाँ पर इस लेक में जो जाता है उसकी इच्छाएं पूरी होती हैं, ऐसा कहा जाता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं, कल्चर के साथ एसोसिएट किया जा रहा है वेटलैंड्स को, आप समझ के देखिए। बट देखो वेटलैंड्स आज के समय में अंडर थ्रेट हैं काफ़ी सारे रीजंस के कारण, pollution, water drainage, unsustainable use, invasive species, deforestation, soil erosion, ये कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से वेटलैंड्स खतरे में है। लास्ट में कुछ रीजंस और भी आएंगे। इंडिया देखो काफी समय से प्रयास कर रहा है वेटलैंड्स को कंजर्व करने की दिशा में। चाणक्य का जो अर्थशास्त्र है उसमें भी वेटलैंड्स को अनुपा नाम से बुलाया गया है, यानी इनकम्पेरेबल लैंड, यानी ऐसा लैंड जो पवित्र है, सेक्रेड है। प्रधानमंत्री मोदी भी यही चाहते हैं वेटलैंड्स को हम अच्छे से कंजर्व करें। उसी दिशा में सरकार ने काफी सारे एफर्ट्स भी लगाए हैं। जैसे देखो हाल ही में दो और साइट्स को रामसर साइट्स का दर्जा दिया गया। एक तो देखो खिजाड़िया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये गुजरात में है। दूसरा बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इन दोनों को भी अब रामसर साइट्स का दर्जा दे दिया गया है। रामसर साइट्स मतलब जो वेटलैंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का होता है उसे रामसर साइट का दर्जा दे दिया जाता है ताकि उस वेटलैंड को और ज़्यादा अच्छे से कंजर्व किया जा सके। तो अब इंडिया में टोटल देखो 49 रामसर साइट्स हो चुकी हैं, ये प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो साउथ एशिया में इंडिया में सबसे बड़ा नेटवर्क है रामसर साइट्स का।
आप एक बार ये मैप देख लीजिएगा स्लाइड को पोस्ट करके। अब तो देखो संख्या काफी ज्यादा हो चुकी है, अगर 15-20 नंबर हो तो यूपीएससी पूछ सकती है कि इनमें से कौन सी जो साइट है वो रामसर साइट है। 49 साइट्स में से पूछेगी तो एस्पायरेंट्स को तो दिक्कत होती है ना, forty forty nine sites के नाम कैसे याद रखेंगे एस्पायरेंट्स। तो फिर यूपीएससी थोड़ा इस प्रकार का क्वेश्चन पूछती है कि हाल ही में जो साइट्स ऐड की गई है ना उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। बाकी तो देखो यूपीएससी आपको भी पता है आजकल ज़्यादा ही अनप्रिडिक्टेबल हो गया है, कुछ भी कर देता है, लॉजिक सारे फेल कर देता है। इसके बाद देखो मेंस के दृष्टिकोण से कुछ स्टेप्स बताए जाते हैं जो सरकार की तरफ से लिए गए हैं वेटलैंड को कंजर्व करने के लिए। जो national wild life action plan 2017 से लेकर 2031 के बीच है ना, इसमें 17 प्रायोरिटी एरियाज को डिफाइन किया गया था और 17 में से एक है prevention of inland aquatic ecosystem. इस वाइल्ड लाइफ एक्शन प्लान में यह भी एनविसाज किया गया है कि नेशनल वेटलैंड मिशन को डेवलप किया जाएगा और एक नेशनल वेटलैंड बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर भी डेवलप किया जाएगा वेटलैंड्स को कंजर्व करने के लिए। इसके अलावा वेटलैंड्स को रिवर बेसिन मैनेजमेंट में इंटीग्रेट किया जाएगा, यह भी एक स्ट्रेटजी है रिवर सिस्टम को ज़्यादा बेहतर ढंग से मैनेज करने के लिए। वेटलैंड्स को कंजर्व करने के लिए काफ़ी सारे सेंट्रल रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जैसे देखो Indian forest act 1927, forest conservation act 1980, Indian wild life protection act 1972। इन सब में वेटलैंड्स को कंजर्व करने की दिशा में कुछ ना कुछ प्रोविजंस तो देखो मिलते हैं। 2017 में union ministry of environment forest and climate change ने नोटिफाई किया था wetland conservation and management rules को। कौन से एक्ट के अंतर्गत? इन wetland conservation and management rules को नोटिफाई किया गया था एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंतर्गत। इन रूल्स के प्रोविजंस के अनुसार जो स्टेट वेटलैंड अथॉरिटीज हैं उनको कॉन्स्टिट्यूट किया गया है स्टेट्स में वेटलैंड्स से संबंधित बॉडीज को रेगुलेट करने के लिए और उनसे संबंधित पॉलिसीज बनाने के लिए। इसके अलावा एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत कोस्टल वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट किया गया है कोस्टल रेगुलेशन जोन नोटिफिकेशन 2018 के अनुसार और इसकी अमेंडमेंट्स के अनुसार। इसके अलावा देखो आइलैंड प्रोटेक्शन जोन नोटिफिकेशन 2011 के अनुसार भी कोस्टल वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट किया गया है एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत। 2020 में मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट ने वेटलैंड्स को रिजुविनेट करने के लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया था जिसमें चार पॉइंट्स मेन हैं: developing baseline information, rapid assessment of wetland condition using a set of parameters in the form of wetland health cards. एक बार नजर डाल लीजिए ताकि एक पॉइंट लिखने के लिए हो सके अगर क्वेश्चन पूछ लेती है यूपीएससी कि सरकार ने क्या-क्या कदम उठाए हैं वेटलैंड्स को कंजर्व करने के लिए, तो ये सारे जो पॉइंट्स हैं ना आप लिख सकते हो। जितने भी अभी तक हमने एक्ट्स डिस्कस किए, पॉलिसीज डिस्कस की, उनका जिक्र आप कर सकते हो। ये जो प्रोग्राम है ना वेटलैंड रिजुविनेशन वाला, ये पाँच पाँच सौ से ज़्यादा वेटलैंड्स को अभी तक कवर कर चुका है।
एक पोर्टल भी सरकार ने डेवलप किया है, नेशनल वेटलैंड पोर्टल। इसमें सभी वेटलैंड को कंजर्व करने से संबंधित जो स्टेक होल्डर्स है ना, उनकी इंफॉर्मेशन है। तो ये जो पोर्टल है एक नॉलेज हब का काम करता है वेटलैंड्स से संबंधित है। वेटलैंड्स अब फिर से लास्ट में बोला जाता है, वेटलैंड्स देखो इकोसिस्टम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। फूड प्रोवाइड करते हैं, water, fibre, ground water recharge, water purification, flood moderation, storm protection, erosion control, carbon storage, climate regulation, बहुत से अच्छे अच्छे काम करते हैं वेटलैंड्स। लेकिन खतरा है, ये सब खतरे हैं वेटलैंड्स को, urbanisation, agriculture, pollution, climate change, dredging. Dredging मतलब नदी में जैसे नीचे नीचे मिट्टी इकट्ठा हो गई तो उसको निकाला जाता है ना, सिल्ट जिसे कहा जाता है उसे ड्रेजिंग कह दिया जाता है। ड्रेनिंग, इन्वेसिव स्पीसीज का आना, सेलनाइजेशन, ये सब खतरे हैं वेटलैंड्स को। तो इन खतरों से निपटना जरूरी है अगर हमें वेटलैंड्स को कंजर्व करना है। तो ये पूरा आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का हमने डिस्कस किया वेटलैंड कंजर्वेशन से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने चार इश्यूज को डिटेल से डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.